हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत है। कई दिनों से UPSEE से रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड नहीं किया गया था, लेकिन आज एक ऐसा वीडियो अपलोड किया जा रहा है जिसके बारे में सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, चाहे वो अमर उजाला हो, चाहे दैनिक जागरण हो या हिंदुस्तान हो, सभी पेपर में ये आज आया हुआ। ये कह सकते हैं कि लोकल न्यूज़ पेपर, जैसे लखनऊ का जो होता है ना, शहर का छोटा छोटा, उस तरह से उस पेपर में आप पाएंगे। कहीं पे किसी पेज में नौवें पेज पे होगा, किसी में कह सकते हैं न्यूज़पेपर में, किसी में पाँचवें पे होगा, अलग-अलग पेजों में ये न्यूज़ है और क्या न्यूज़ है इसके बारे में हम बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। तो जैसे सबसे पहले आप हेडलाइन पढ़ लीजिए। हेडलाइन है SEE, वही चीज़ मतलब कि UPSEE कह सकते हैं, ठीक है। बारह हज़ार बारह हज़ार ने फ्रीज की सीट आज आखिरी दिन है। समझ सकते हैं कि जैसे चार तारीख को आपका सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आया था FIRST ROUND का, कि चार से लेकर सात तारीख के बीच में आप फ्रीज करिए या फ्लोट करिए, फ्रीज करिए तभी पैसा जमा करिए, फ्लोट करिए तभी पैसा जमा करिए। उसी से रिलेटेड क्यूरी आई है कि कितने कह सकते हैं कि दोस्तों, कितने कह सकते हैं दोस्त या कितने स्टूडेंट को FIRST ROUND में सीट अलॉटमेंट हुआ था और कितने लोगों ने फ्रीज कराया, कितने लोगों ने फ्लोट कराया, सारी चीज़ों के बारे में दिया गया है। इसके बाद हम लास्ट में बात करेंगे कि जिसको कोई भी सीट नहीं मिला, चाहे वो FIRST ROUND में, सेकंड राउंड में या थर्ड राउंड में, जो आपका फोर्थ कह सकते हैं कि चार राउंड में जो काउंसलिंग होगा वहाँ तक अगर किसी को कोई नहीं मिलेगा तो वो डायरेक्ट कैसे एडमिशन ले सकता है, इसके बारे में भी बात किया गया है। तो चलिए एक एक नोटिफिकेशन के बारे में हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले दिया है कि राज्य प्रवेश परीक्षा, वही आपका होता है UPSEE की पहले, पहले चरण की काउंसलिंग में अट्ठाईस हज़ार चार सौ अंठानवे विद्यार्थी को सीट अलॉट हुई थी, जबकि इसमें मात्र बारह हज़ार ने ही अपनी सीट लॉक की है। अभी कई लोगों को कन्फ्यूजन है कि वो सोच रहे हैं इस राउंड में हमको जो कॉलेज मिला वो पसंद नहीं, चलिए हम फ्लोट करके नेक्स्ट राउंड में जाते हैं, फिर उसके बाद हो सकता है अच्छा कॉलेज मिल जाए। तो इस चक्कर में अभी तक कहने का मतलब ये होगा सिर्फ बारह हज़ार लोगों ने फ्रीज कराया। फ्रीज का मतलब क्या होगा कि जो कॉलेज आपको पहले राउंड में मिला वो आपको पसंद है, आप उसी में एडमिशन कराना चाहते हैं, ये होता लॉक का मतलब। इसे लेकर doctor A P J Abdul Kalam, जिसे हम सीधे कह सकते हैं AKTU, आप पूरा शॉर्टकट के नाम से जानते भी हैं, प्रशासन की चिंता बढ़ गई। अब बढ़ गई क्यों? क्योंकि भाई अलॉट हुआ था लगभग अट्ठाईस हज़ार चार सौ अंठानवे स्टूडेंट का, उसमें से सिर्फ बारह हज़ार लोगों को पसंद है कि हाँ हमको जो FIRST ROUND में सीट मिली है वो हमको चाहिए या हम अगले बार नहीं कराएंगे, ये कहने का मतलब हो गया। सीट लॉक करने की आखिरी तिथि आज है, आप सात जुलाई कह सकते हैं कि आज आपको फीस भी पेमेंट करने की लास्ट है। फीस आप पेमेंट, पेमेंट कर सकते हैं रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट या कह सकते हैं बारह बजे के बाद आप रात में कोई पेमेंट नहीं कर सकते। तो आज कभी भी शाम तक कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि शाम को कह सकते हैं दो, दो बजे या तीन बजे के बाद साइटें ना चलें, तो इसके पहले आप पेमेंट करके फ्रीज करिए या फ्लोट करिए। अगर सीट आपको पसंद है तो फ्रीज करिए और सीट नहीं पसंद है तो क्या करिए, फ्लोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये दो, दो ऑप्शन आपके पास आएंगे।
यहाँ पे दिया है कि अगर इस तिथि तक विद्यार्थियों ने अपनी सीटें नहीं लाक की तो फिर उनका दावा समाप्त हो जाएगा। वो न तो FIRST ROUND के लिए रह जाएंगे और न सेकेंड राउंड, न तो वो कभी भी, न वो कह सकते हैं कि स्पॉट जो काउंसलिंग लास्ट में होता है उसमें भी भाग नहीं ले सकते हैं। जो लोग फीस आज कह सकते हैं कि लास्ट में जमा नहीं करेंगे, वो चाहे FREEZE कराए चाहे FLOAT, पैसा जमा करना होगा सभी को। अगर आप कहने का मतलब होगा अगर आप ओबीसी और जनरल से आए बिलोंग करते हैं तो आपको बीस हज़ार रुपये, चाहे वो बॉय हो चाहे गर्ल हो। अगर आप एस सी एस टी से आते हैं, चाहे वो बॉय हो गर्ल हो, उनको बारह हज़ार रुपये देना होगा। ये कह सकते हैं कि काउंसलिंग फ़ीस या इसे हम सिक्योरिटी फ़ीस कहते हैं। अब कुछ दोस्तों ने यही इसी चीज़ को पूछा था कि सर अगर FIRST ROUND में जो कॉलेज हमको मिला है, अगर हम कह सकते हैं कि क्या हम अगर सेकंड राउंड में प्राप्त करेंगे अच्छा कॉलेज मिलेगा, अगर वो अच्छा हमको नहीं लगा कॉलेज तो कह सकते हैं कि क्या फर्स्ट वाला हमको मिल जाएगा। हाँ, आपके पास ऑप्शन रहेगा कि अगर आप सेकंड वाला लेना चाहते हैं या फर्स्ट वाला लेना चाहते हैं, वो आपके पास ऑप्शन रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे और कुछ बात करते हैं। पहले चरण की काउंसलिंग का परिणाम कब आया था? चार जुलाई को। और सेकंड राउंड की रिजल्ट कब आएगा? तो आपका पंद्रह तारीख को आएगा। जो लोग सेकंड राउंड की जैसे आठ तारीख से आठ जुलाई से लेके बारह जुलाई तक आपकी कह सकते हैं कि काउंसलिंग होगी सेकंड राउंड की। उसके बीच में आपके कॉलेज को रजिस्ट्रेशन कराना होगा, फिर इनका वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट और चॉइस लॉकिंग करना होगा, सारा चीज़ करना होगा। उसके बाद आपका पंद्रह को आएगा, किसको कहाँ पे कौन सा कॉलेज प्राइवेट मिला कि गवर्नमेंट मिला, कह सकते हैं कि कौन सा ब्रांच मिला, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसमें पैंतीस हज़ार चार सौ पैंतालीस विद्यार्थियों के सापेक्ष अट्ठाईस हज़ार चार सौ अंठानवे को सीट अलॉट। देखिए हुआ था क्या, पैंतीस हज़ार चार सौ पैंतालीस लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया, लेकिन कुछ लोगों का डॉक्यूमेंट जो कह सकते हैं नॉट एलिजिबल बता रहा था, तो इस कारण से सिर्फ अट्ठाईस हज़ार चार सौ अंठानवे लोगों को कह सकते हैं सीट अलॉट किया गया था, जिसमें से अभी तक सिर्फ बारह हज़ार लोगों ने सिर्फ FREEZE कराया है और बाकी लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ FLOAT करा रहे हैं, FLOAT करा रहे हैं, FLOAT करा रहे हैं, इस तरह से। जिन विद्यार्थियों को सीट अलॉट हुई उन्हें FREEZE व FLOAT का विकल्प दिया गया। जो अभ्यर्थी अपनी सीट से संतुष्ट है उन्हें निर्धारित शुल्क सामान्य व बीसी, वही चीज़ हमने बताया कि जो फीस है कह सकते हैं बीस हज़ार और बारह हज़ार रुपये जमा करना है। देखिए यहाँ पे दिया दस हज़ार, ये गलत है, कह सकते हैं कि बारह हज़ार रुपये फीस है, तो समझिएगा ये थोड़ा सा इनको छापने में मिस्टेक हो चुका है। वहीं जो विद्यार्थी और कह सकते हैं कि वहीं जो विद्यार्थी और बेहतर सीट चाहते हैं उन्हें भी उक्त निर्धारित शुल्क जमा करके, चाहे आप FREEZE कराएं चाहे FLOAT कराएं, सभी के लिए वही रेट है, वही शुल्क है, कह सकते हैं। तो ये था हमारा कि जिनको सीट FIRST ROUND में अलॉट किया गया था वो FREEZE या कह सकते हैं FLOAT का ऑप्शन कर सकते हैं। इसके बाद आता है कि जिसको किसी भी राउंड में कोई भी कॉलेज नहीं मिलता उनके लिए क्या होता है, वही आपका स्पॉट होता है। वही दिया कि डायरेक्ट एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन का पोर्टल लॉन्च, ये लॉन्च भी हो चुका है आपका, कल ही से ये साइट पर आ भी चुका है, कह सकते हैं। देखिए ये पूरा आपका वही एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय, सीधे आप AKTU ने राज्य प्रवेश परीक्षा की काउंसलिंग के बाद खाली सीटें, अगर खाली सीटें होंगी तभी आपका स्पॉट होता है, तो समझें स्पॉट भी आपका दो राउंड में होगा, कह सकते हैं, ठीक है, समझिएगा। तो ये भी दो राउंडों में चलेगा, जब सारे राउंड खत्म हो जाएंगे, जो चार राउंड हैं, इसके बाद आपका स्पॉट होता है।
एडमिशन लेने वाले विद्यार्थियों के रजिस्ट्रेशन के लिए पोर्टल शनिवार को लॉन्च कर दिया गया है। विश्वविद्यालय से संबद्ध संस्थाओं में स्नातक व परास्नातक कोर्सों में सीधे या मैनेजमेंट कोटे में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों को इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। बिना रजिस्ट्रेशन के आप नहीं करा सकते हैं, अन्यथा की स्थिति में उनका नामांकन मान्य नहीं होगा। इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने के लिए कह सकते हैं वही U P S double E में शामिल सामान्य व ओबीसी अभ्यर्थी को एक हज़ार रुपये और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये निर्धारित ये रजिस्ट्रेशन फीस है। ये स्पॉट के लिए मैं बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि अब कहेंगे सर अभी तो आप कह रहे थे एक हज़ार है, फिर आप कह रहे हैं पाँच सौ है, ऐसा नहीं। ये आपके लिए जब अगर एक से लेकर चार राउंड तक अगर आप कह सकते हैं रजिस्ट्रेशन कराएंगे एक हज़ार, ये स्पॉट की मैं बात करूँ, जो स्पॉट आपका फर्स्ट और सेकंड चलेगा उसमें अगर आप ओबीसी और जनरल हैं तो एक हज़ार रुपये, एस सी एस टी हैं तो आपको पाँच सौ रुपये। बॉय और गर्ल के लिए सेम है, ये नहीं कि कहे अब आप सर आपने तो बॉय बताया था गर्ल की बात ही नहीं की है, तो गर्ल उसी में आ जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं और क्या ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दी है जिससे आपको जाना चाहिए। वहीं कह सकते हैं एस ई ई वही U P S double E में शामिल नहीं हुए असामान्य ओबीसी अभ्यर्थी को तेईस सौ रुपये और एस सी एस टी के लिए ग्यारह सौ पचास रुपये निर्धारित किया गया है। रजिस्ट्रार नंदलाल सिंह ने सभी संबंध कॉलेज के निदेशक व प्राचार्यों को इस पोर्टल पर सीधे प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों के पंजीकरण कराने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि संस्थान विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित व्यवस्था व योग्यता के अनुसार ही खाली सीटों पर डायरेक्ट एडमिशन लेने होंगे। जैसे होता ना कि आप बीटेक के लिए ले रहे हैं तो आपके पास जितना रैंक होगा उसी के आपके कह सकते हैं उसी के अनुसार आपका जो कॉलेज अलॉट होगा, ये नहीं कि ज़बरदस्ती होगा कहना। विश्वविद्यालय की वेबसाइट जो आपका official website है A K T U dot A C dot in पर पोर्टल जारी किया जा चुका है। उन्होंने कहा कि वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक का पेज हो गया, मतलब ओपन हो गया है। लिंक पर प्राथमिक पंजीकरण के लिए आवेदन प्रारूप होगा। यदि सूचना अपूर्ण रहती है तो उसके अनुसार छात्र का प्रवेश क्या होगा, मान्य होगा। वही चीज़ है कि जैसे FIRST ROUND में कुछ दोस्तों ने डॉक्यूमेंट गलत कर दिया या जहाँ पे जो चीज़ मांगा जा रहा था वो नहीं अपलोड करके कोई डॉक्यूमेंट गलत अपलोड कर दिया, तो इस तरह से अगर आपके पास होता है तब भी आपको स्पॉट से बाहर कर दिया जाएगा। तो आप समझिएगा ये नहीं कि आधे अधूरे डॉक्यूमेंट से आप रजिस्ट्रेशन करा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जब तक आपके पास फुल डॉक्यूमेंट नहीं होगा तब तक आप नहीं करा सकते। तो यहाँ पे दिया सब डाटा वही दिया है, कह सकते हैं कि मोबाइल नंबर है, जन्मतिथि है, ईमेल आईडी है, ये सब आपको भरना ही होगा कह सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे दिया सब चार सारा चीज़ वहाँ पे दिया है। इसके बाद आप करेंगे, उसके बाद आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगा कि कहाँ पे आपको मिला है, कि कौन सा ब्रांच मिला है, सारी चीज़ के बारे में। तो ये थी आज की U P S double E या A K T U, U P T U, जिसके भी नाम से जानते हैं सभी उसी के नाम है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि जो आपका सीट अलॉटमेंट का जो आज टाइम है, लास्ट है सात जुलाई को। जिन दोस्तों ने अभी इंतजार कर रहे थे कि फ्लोट करें या फ्रीज करें, उनके लिए आज लास्ट डेट है, तो इंतजार ना करिए, जल्दी से कुछ भी करिए, चाहे फ्लोट करें चाहे फ्रीज करें। अगर आपको जो सीट मिली है अगर पसंद नहीं है तो आप क्या करें, फ्लोट करिए, पैसा जमा करिए। और अगर आपको सीट पसंद है तो तुरंत जाके उतना ही पैसा जमा करिए और फ्रीज करा के और कह सकते हैं कि फिजिकल रिपोर्टिंग करके एडमिशन करा लीजिए। तो ये थी सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़, इसको आप अधिक से अधिक शेयर करें जिससे आपके दोस्तों को भी पता चले कि क्या आज की न्यूज़ है। इसे आप जो आपके न्यूज़पेपर आता है अमर उजाला, ये अमर उजाला से लिया गया है। हर पेपर में ये न्यूज़ होगा लेकिन अलग-अलग पेजों में होगा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगा। इसी तरह से आप डेली KLD CLASSES में बने रहिए, KLD CLASSES में बने रहिए। आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।